Hello everyone, welcome to Study Zone. इस वीडियो में मैं आपको हरियाणा Daily करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस बताऊंगा। ये क्वेश्चंस 14 और 15 मई के हैं। जल्दी हमारी और भी वीडियो आने वाली है। हमारी नई वीडियोस के अपडेट पाने के लिए Study Zone को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं। साथ ही आप हमारे दूसरे channel Study Zone Government Jobs को भी सब्सक्राइब जरूर करें। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में लिखकर जरूर बताइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। आपका पहला क्वेश्चन है, देश का बारहवां advance trauma life support programme centre कहाँ खुलेगा? तो इसमें आंसर आएगा रोहतक में, और यह हरियाणा का पहला advance trauma life support programme होगा। एटीएलएस प्रोग्राम क्या होता है? दुर्घटना और मारपीट में घायल मरीज के लिए शुरुआत का एक घंटा बहुत ही खास होता है और डॉक्टर इसे मरीज का गोल्डन आवर कहते हैं। इस एक घंटे में उपचार देने के लिए डॉक्टर्स को विशेष प्रशिक्षण दिया जाता है। अगर घायल को प्रॉपर ट्रामा ट्रीटमेंट मिल जाए तो उसकी जान बचाई जा सकती है। आपका इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि भारत में advance trauma life support training की शुरुआत कब हुई? तो इसमें आंसर होगा इसकी शुरुआत 2009 में दिल्ली के एम्स में हुई। 2010 में दिल्ली में कॉमनवेल्थ गेम होने थे और जिसके लिए एटीएलएस प्रशिक्षण युक्त डॉक्टर होने की शर्त अनिवार्य थी, इसलिए देश में एटीएलएस प्रोग्राम स्टार्ट किया गया। इसमें आपको एटीएलएस की फुल फॉर्म भी याद रखनी है, आपकी फुल फॉर्म भी आ सकती है, तो इसमें आपका आंसर आएगा advance trauma life support programme. Next question है, चीफ सेक्रेटरी हरियाणा ने फ्लैग कोड ऑफ इंडिया 2002 के पालन के निर्देश दिए हैं, इसके तहत कौन से झंडे का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए? तो इसमें आंसर आएगा प्लास्टिक के बने झंडे का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक के बने झंडे लंबे समय तक नष्ट नहीं होते और यह वातावरण के लिए बहुत ही हानिकारक होते हैं। राष्ट्रीय गौरव अपमान निवारण अधिनियम 1971 की धारा 2 के मुताबिक अगर कोई व्यक्ति सार्वजनिक स्थान पर या किसी अन्य स्थान पर राष्ट्रीय झंडे का अपमान करता है, उसको जलाता है, उसको दूषित करता है, कुरूपित करता है, नष्ट करता है, तो उसके खिलाफ 3 वर्ष तक कारावास या जुर्माना या दोनों से उसे दंडित किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय झंडा कहां पर बनाया जाता है? तो इसमें आंसर होगा कर्नाटक के खादी ग्राम उद्योग संयुक्ता संघ के हुबली में भारत का राष्ट्रीय झंडा बनाया जाता है और इसका कपड़ा तैयार करने के लिए 4 जगह का लाइसेंस जारी किया गया, जो कर्नाटक, मराठवाड़ा, यूपी के बाराबंकी और राजस्थान के बनेठा को दिया गया है।
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहाँ के किसानों ने कुरुक्षेत्र में मधुमक्खी पालन विकास केंद्र का दौरा किया? तो इसमें आंसर आएगा अफगानिस्तान के किसानों ने। इसमें आपका एक क्वेश्चन बनता है कि देश का पहला एकीकृत मधुमक्खी पालन विकास केंद्र कहाँ स्थापित हुआ? तो इसमें आंसर आएगा कुरुक्षेत्र के गांव रामनगर में। यह पिछले साल स्थापित किया गया था। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में आ सकता है मधुमक्खी पालन से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस वर्ष 2018 में गेहूं का उत्पादन किस जिले में सबसे ज्यादा हुआ? तो इसमें आंसर आएगा सिरसा जिले में। इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, गेहूं उत्पादन की दृष्टि से हरियाणा का भारत में कौन सा स्थान है? तो इसमें आंसर आएगा तीसरा स्थान है। सबसे ज्यादा गेहूं उत्पादन यूपी में, उसके बाद पंजाब में और तीसरा स्थान हरियाणा का आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री कौन है? तो इसमें आंसर आएगा खाद्य एवं आपूर्ति मंत्री है करण देव कंबोज। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, गेहूं उत्पादन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? तो इसमें आंसर आएगा दूसरा स्थान है। सबसे ज्यादा गेहूं उत्पादन चीन में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करनाल में बनने वाली मेडिकल यूनिवर्सिटी का नाम क्या रखा जाएगा? तो इसमें आंसर आएगा Deendayal Upadhyay university of health and science और इसके लिए 14 मई को सरकार ने एक पत्र जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई ने स्कूलों में कौन से विषय को अनिवार्य किया है? तो इसमें आंसर होगा हेल्थ एंड फिजिकल एजुकेशन के विषय को अनिवार्य किया है। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for preparation of upcoming exams. और सब्सक्राइब के साथ आप नोटिफिकेशन बेल का भी बटन जरूर दबाएं ताकि वीडियो अपलोड होते ही आप तक पहुंच जाए। अब आप हमें Facebook लिंक पर भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook लिंक नीचे दिया हुआ है, आप इस पर जाकर हमें Facebook पर फॉलो कर सकते हैं ताकि हमारी वीडियोस आप तक Facebook के द्वारा भी पहुंच सके।